दोस्तों नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल पर। दिन भर की बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप तक पहुंचाएँगे, जहां पर इस वीडियो में जानेंगे आज की बड़ी खबरें। इन खबरों में शामिल किया गया है राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा ने पार किया है एक राज्य, अब पहुंचे हैं नागालैंड और राहुल गांधी अब खोलेंगे बीजेपी सरकार की पोल। बुला ली है प्रेस कॉन्फ्रेंस, तमाम मीडिया इकट्ठा होगी। वहीं दूसरी तरफ एक और झटका बीजेपी को देने की तैयारी है। राहुल गांधी और केजरीवाल मिले चंडीगढ़ में, चुनाव मिलकर लड़ेंगे, बैलेट पेपर से वोटिंग होनी है। वहीं कन्हैया कुमार का जय शाह पर जोरदार हमला। जी हां दोस्तों, खोल दिया जय शाह की पोल, गृह मंत्री अमित शाह को भी निशाने पर लिया है कन्हैया कुमार ने। दूसरी तरफ अयोध्या में राम मंदिर को लेकर शिवसेना नेता संजय राउत ने किया है बड़ा खुलासा, सभी हैरान, आखिर खुली गई बीजेपी की पोल। वहीं मंडी लोकसभा सीट से बीजेपी यहां पे कंगना रनौत को चुनावी मैदान में उतार सकती है, लेकिन congress के दिग्गज से हारता है। जी हां दोस्तों, इसी प्रकार की बड़ी खबरें आप तक पहुंचाएंगे इस वीडियो में आगे। अगर आप लोग भी मानते हैं चुनाव बैलेट पेपर से होना चाहिए, कोई भी पार्टी क्यों न जीते, तो एक लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा दोस्तों, समर्थन दर्ज करवाइएगा, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा बी सपोर्ट बैलेट पेपर। बड़ी अपडेट आ रही है दोस्तों, भारत जोड़ो न्याय यात्रा को लेकर नागालैंड पहुंच चुकी है राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा मणिपुर राज्य पार किया है। राहुल गांधी कोहिमा में आज मीडिया को संबोधित भी करेंगे। इस बार दोस्तों यात्रा में अहम बदलाव किए गए हैं, यात्रा जल्द से जल्द संपन्न हो सके इसके लिए यहाँ पे राहुल गांधी कुछ मार्ग पैदल तय करेंगे और ज्यादातर यहाँ पे बस के द्वारा मार्ग तय किया जाएगा। जल्द से जल्द यात्रा हो जाए, 24 के चुनाव नजदीक है इसीलिए दोस्तों। वहीं राहुल गांधी के नेतृत्व में जारी congress की न्याय यात्रा नागालैंड पहुंच चुकी है। राहुल गांधी आज दोस्तों दोपहर में कोहिमा में मीडिया को संबोधित करेंगे। इससे पहले राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा को यहाँ पे मणिपुर में काफी अच्छा समर्थन मिला था, लोगों ने बढ़ चढ़ के इस यात्रा में हिस्सा लिया और राहुल गांधी ने उन्हें भरोसा दिलाया कि हम आपके साथ खड़े हैं और हम मणिपुर में शांति वापस लाना चाहते हैं। यह राहुल गांधी ने दोस्तों बड़ी बात कही है। एक और अपडेट आ रही है, कन्हैया कुमार ने गृह मंत्री अमित शाह के बेटे जय शाह को लिया है निशाने पर। congress के दिग्गज नेता कन्हैया कुमार एक बार फिर से भड़क उठे हैं और सीधे तौर पर गृह मंत्री अमित शाह के बेटे जय शाह को इस बार निशाने पर लिया। राम मंदिर उद्घाटन कोई जय शाह की शादी नहीं है जो अमित शाह निमंत्रण कार्ड बंटवा रहे हैं, कन्हैया कुमार का जोरदार हमला। राम मंदिर उद्घाटन को लेकर जिस प्रकार से दोस्तों निमंत्रण कार्ड बंटवाए जा रहे हैं, उस पर यहाँ पे कटाक्ष किया है कन्हैया कुमार ने। उन्होंने कहा कि यह गृह मंत्री अमित शाह के बेटे की शादी नहीं है जो इस प्रकार से यहाँ पे कार्ड बंटवाए जा रहे हैं। राम मंदिर सबका है, भगवान राम सबके हैं, ये बड़ी बात कही है कन्हैया कुमार ने। तो दूसरी तरफ दोस्तों बिग ब्रेकिंग अपडेट आ रही है।
गोदी मीडिया पर भड़क उठे हैं शंकराचार्य। जी हाँ दोस्तों, देश के चार शंकराचार्य हैं जो हिंदू धर्म में काफ़ी महत्व रखते हैं। और वहीं दोस्तों, अब शंकराचार्य ने यहाँ पे सीधे तौर पर कहा तो बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। एक यहाँ पे पत्रकार शंकराचार्य का इंटरव्यू लेने पहुँचा था, जिस पर यहाँ पे शंकराचार्य ने मीडिया कर्मी को खूब सुनाई। दोस्तों, आपको बताते चलें, मीडिया को कैमरे पर आईना दिखाते हुए शंकराचार्य अविमुक्तेश्वरानंद ने कहा कि आप सिर्फ़ नरेंद्र मोदी और नरेंद्र मोदी के बारे में ही सुनना चाहते हैं, बाकी लोगों का मंदिर के लिए क्या योगदान था उसमें आपकी रुचि नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं न्यूज़ 24 के पत्रकार थे जिन पे शंकराचार्य भड़क उठे हैं और यहाँ पे मीडिया को यहाँ पे दोस्तों खूब खरी खरी सुनाई है। जिस प्रकार से मीडिया का इस प्रकार कार्य रहा है उससे हर कोई वाकिफ है और सभी जानते हैं कि मीडिया किस प्रकार का काम कर रहा है, किसके पक्ष में माहौल बनाया जा रहा है। जिस पे यहाँ पे शंकराचार्य अविमुक्तेश्वरानंद काफी गुस्से में नजर आए हैं और इसके बाद इंटरव्यू भी उन्होंने समाप्त कर दिया। दोस्तों, इस बार बीजेपी भक्त कंगना रनौत चुनाव मैदान में उतर सकती हैं। 2024 का लोकसभा चुनाव मंडी लोकसभा सीट से लड़ने की संभावना है, लेकिन दोस्तों उससे पहले ही कंगना की हार तय है, क्योंकि यहाँ पे कद्दावर कांग्रेसी नेता विक्रमादित्य से उनका पाला पड़ेगा। विक्रमादित्य काफी लोकप्रिय है मंडी में और लोकसभा चुनाव 2024 में कंगना रनौत को यहाँ पे विक्रमादित्य congress की ओर से टक्कर दे सकते हैं। ये सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर निकल के आई है। इसी के साथ एक और अपडेट आ रही है। शिवसेना नेता संजय राउत ने बड़ा खुलासा कर दिया है। जी हां दोस्तों, संजय राउत बोले हैं कि मालदीव के पास आर्मी नहीं है, सिर्फ बोट के लिए उससे झगड़ रहे हैं। बोट के लिए मोदी मालदीव से तो झगड़ा कर रहे हैं, लेकिन चीन से पंगा लेने की हिम्मत नहीं है। संजय राउत ने कहा कि आप चीन को भी लाल आंखें दिखाइए। इसके साथ ही दोस्तों राम मंदिर को लेकर भी संजय राउत का बयान आया है। खबर निकल के आई है, जहां पे राम मंदिर बना है वहां से बाबरी मस्जिद जो गिराई गई थी उसकी दूरी तीन किलोमीटर है। संजय राउत ने कहा कि अगर तीन किलोमीटर दूर ही मंदिर बनाना था तो मस्जिद क्यों गिराई, हिंदू मुस्लिम के बीच नफरत क्यों फैलाई आपने। अब ये स्पष्ट हो गया है कि इसके पीछे और कुछ नहीं, सिर्फ राजनीति है और यही आपका ये सच्चाई है। संजय राउत ने दोस्तों ये बड़ा खुलासा भी किया है। बीते दिन ये खबर भी सामने निकल के आई थी जिसने सोशल मीडिया पर काफी चर्चा बटोरी और ये चर्चा का विषय भी यूजर्स के बीच बनी रही, जिसमें बताया गया था कि इस समय जहां पे राम मंदिर है वहां से बाबरी मस्जिद जब गिराई गई थी उसकी दूरी तीन किलोमीटर है, स्पष्ट है। बाबरी मस्जिद वाली जगह पे ये मंदिर नहीं बना है। ये संजय राउत ने भी दोस्तों खबर को साझा किया है और अपनी प्रतिक्रिया दी है सोशल मीडिया पर।
इंडिया गठबंधन में महत्वपूर्ण घटनाक्रम देखने को मिल सकता है। दोस्तों, चंडीगढ़ में चुनाव मिलकर लड़ेंगी आम आदमी पार्टी और congress. इंडिया गठबंधन की एकजुटता स्पष्ट दिखाई दे रही है। लंबे दौर की बातचीत के बाद आखिर congress और आम आदमी पार्टी ने चंडीगढ़ में मिलकर मेयर चुनाव लड़ने का फैसला किया है। दोस्तों, दोनों दलों में समझौते के तहत आम आदमी पार्टी के हिस्से में चंडीगढ़ मेयर प्रत्याशी की सीट आई है। वरिष्ठ congress नेता ने यहाँ पे ये जानकारी साझा की है। congress नेता पवन बंसल ने घोषणा की कि congress वरिष्ठ उप महापौर और उप महापौर पदों के लिए अपने उम्मीदवार खड़े करेगी। इंडिया गठबंधन के नजरिए से इसे काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। और दोस्तों, आपको बताते चलें, ये बीजेपी को बड़ा झटका लग सकता है क्योंकि अब आम आदमी पार्टी और congress एक हो गए हैं और मेयर चुनाव में बीजेपी की हार तय है। और खास बात तो यह है, यह चुनाव बैलेट पेपर के माध्यम से होगा, ईवीएम का उपयोग नहीं किया जाएगा। स्पीकर के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुँच चुके हैं शिवसेना यूबीटी के नेता। जी हां दोस्तों, शिंदे गुट को असली शिवसेना बताने का किया है विरोध। स्पीकर बीजेपी के हैं और यहां पे शिंदे सरकार में यहां पे साझेदार कर रही है बीजेपी, इसीलिए फैसले को प्रभावित किया है स्पीकर ने। तमाम दलीलें भी पेश की गई हैं। महाराष्ट्र में शिवसेना पर अधिकार की लड़ाई अभी समाप्त नहीं हुई है। उद्धव ठाकरे अब पार्टी पर अधिकार को लेकर सुप्रीम कोर्ट पहुंचे हैं। दावा किया कि उनकी शिवसेना ही असली शिवसेना है। याचिका में कोर्ट से शिवसेना पर स्पीकर के फैसले को रद्द करने और उद्धव गुट को असली शिवसेना करार देने की अपील की गई है। वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी दोस्तों यहाँ पे उद्धव ठाकरे की ओर से पेश होंगे कोर्ट में। मामले की सुनवाई के लिए तारीख फिलहाल तय नहीं हुई है। सीजेआई की अध्यक्षता वाली बेंच इस मामले पर फैसला करेगी। गौरतलब है, याचिका में उद्धव ठाकरे ने स्पीकर के फैसले को सुप्रीम कोर्ट का अपमान बताया, कहा कि स्पीकर कोर्ट के फैसले को नहीं समझ सके। याचिका में यह भी कहा गया है कि यह मामला विधायकों की अयोग्यता का था, लेकिन स्पीकर ने अपने हिसाब से फैसला सुनाया है, जिसे चुनौती दी गई है सुप्रीम कोर्ट में। एक और बड़ी खबर की ओर बढ़ते हैं। 24 की तैयारी कर रही है congress पार्टी, दक्षिण में मजबूत होने का है एक सफल प्रयास। आंध्र प्रदेश congress अध्यक्ष ने दिया इस्तीफा। वाई एस शर्मिला, जो कि मुख्यमंत्री जगनमोहन रेड्डी की छोटी बहन है, जिन्होंने हाल ही में congress पार्टी ज्वाइन की थी, और वाई एस शर्मिला को बनाया जा सकता है आंध्र प्रदेश congress का नया अध्यक्ष। सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर आई है। प्रदेश अध्यक्ष जी आर राजू ने यहाँ पे मल्लिकार्जुन खड़गे राष्ट्रीय अध्यक्ष को अपना इस्तीफा भेज दिया है। दोस्तों, इसी के साथ एक और बड़ी खबर की ओर बढ़ते हैं। एनएसयूआई प्रभारी कन्हैया कुमार का बड़ा बयान, बोले हैं जब देश में अन्याय हो रहा है, ऐसे में राहुल गांधी न्याय की मुखर आवाज बनकर लगातार संघर्ष कर रहे हैं। हम आपके माध्यम से देश के नौजवानों, किसानों और पूरी आवाम से आग्रह करते हैं कि आप भी न्याय योद्धा बनकर इस न्याय की यात्रा में शामिल हों, भारत जोड़ो न्याय यात्रा का हिस्सा बने। ये यहाँ पे एनएसयूआई के दोस्तों नवनियुक्त प्रभारी कन्हैया कुमार ने बड़ी अपील की है आम जनता से भी।
एक बार फिर किसान मैदान में उतर सकते हैं, बड़े प्रदर्शन की तैयारी है। जी हाँ दोस्तों, किसान नेता राकेश टिकैत की दो टूक केंद्र सरकार को कहा है कि सरकार गन्ना मूल्य घोषित करे, नहीं तो एक बड़ा आंदोलन किया जाएगा। सरकार ने गौरतलब है, अब तक गन्ना मूल्य घोषित नहीं किया है। राकेश टिकैत बोले कि अगर किसान की लागत के अनुसार गन्ने का रेट तय नहीं हुआ तो आंदोलन का रास्ता हमें पकड़ना पड़ेगा मजबूरन। यहाँ पे देख सकते हैं, लोकसभा चुनाव से पहले किसान एक बार फिर से बड़े आंदोलन की तैयारी में है। राकेश टिकैत किसान नेता ने यहाँ पे बड़े संकेत दिए हैं। यहाँ पर दोस्तों आज की हर एक बड़ी खबर इस वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाई है। वीडियो आपको पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, जिससे कि बड़ी खबरें आपके मोबाइल पर आप तक सबसे पहले पहुंचे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।